चलिए आज कूगर वाली चिकन मसाला बनाते है कि उन दिनों के लिए बिल्कुल परफेक्ट है जब आपको चिकन बनाना हो अब के पास बीकुल टाइम कीजिए and keep aside for at least 15 minutes आप इसे 15 minutes से जादा भी रख सकते हैं अगर आपके पास टाइम हो दो अनियन को roughly cut कर लीजिए देन एक टमाटर और दो चिली को तुरह पानी डाल के उसे ग्राइंड कर लीजिए और उसका एक स्मूर्थ पेस्ट बने लिए देन एक पैन लीजिए उसमें दो चम्मच जितना घी डालिए और उसे गरम कीजिए फिर उसमें आप माइनेटर चिकन डाल दीजे और उसे हलका फ्राइ कीजे इस स्टेप से चिकन मसाला का टेस्ट और भी इनांस हो जाता है आपके पास टाइम ना हो तो ये स्टेप अब स्किप भी कर सकते हैं जिब चिकन फ्राइ हो जाए तब देन आप एक प्लेट पे उसे देन एक कुकर लीजिए उसमें दो चमध जितना तेल डालीए फिर आप उसमें एक इंच दालचिनी 2 दो इलाइची एंद एक सुखी लालमिच डालीए फिर आप उसमें चॉप अनियन डालीए उसमें थोडह नमक डाल ऑ्से अच्छ से फ्राइश फ्राइज्य गालिक का प जब तक raw smell ना चला जाए फिर आप इसमें चिली और टोमाटो का पेस्ट डालिए जो आपने प्रिपेर किया था और उसे अच्छे से मिक्स कीजिए फिर आप उसमें एक चमच जीरा पाउडर एक से दो चमच धनिया पाउडर डालिए उसे अच्छे से मिक्स करके कुप कीजि अगर आपने यह फ्राइड वाला स्टेप किया था तो आप मैरिनेटर चिकन भी इसमें इस स्टेप में डाल सकते है जब चिकन और मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए अप उसमें ड़ी डालिए और उसे फिर से मिक्स कीजिए ड़ी आप हाफ कब जितना डाल सकते है अगर एक से दो चम्मल जितना चिकन मसाला डाल के उसे अच्छे से मिक्स कीजिए फिर थोड़ा सा पानी डालिए जितना आपको चिकन मसाला का कंसिस्टेंसी चाहिए देन इसे प्रेशर कुग कीजिए इसे पांस से छे सीटी तक इसे कुग होने दीजिए इसे पांस से छे सीटी त subscribe my channel and please drop a comment of how you enjoyed this video that's all for today bye